हलो फ्रेंड्स मैं एक ता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ और आज मैं आपको पारमपरिक तरीके से बंडे की तेस्टी सबजी बनाना बताएंगे ये देखिए कितनी तेस्टी सबजी बनी है बंडे की वहाथ ही लजीज होती है और ये अकसर हर घरों में बनती ह इसको हम एकदम पारमपरिक तरीके से बनाना बताएंगे और ये देखिए आपको दीख रही होगी कितनी लजीज सब्जी बनी है बंडे की और उससे पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरे वीडियो को फॉस्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक सेर आपने के साथ सोसल मेडिया पर तो चलिए बनाते हैं टेस्टी बंडे की सब्जी इसको देखिए सबसे पहले बनाने के लिए बंडे को अच्छे से साफ कर लिजिए और ये बंडा जो है 500 ग्राम का है तो आपके परिवार में जितने लोग हों उसी साफ से आप बंडा ले स करते हैं तो ये इधर देखिए मैं बंडे को पहले छील लोंगी तो इस तरह इसको अच्छे से छील लेना है तो ये देखिए इसको अच्छे से चाको की सायता से मैंने छील लिया है और ये उपर वाला हिसा और नीचे वाले हिसे को मुझे कट कर लेना है और यहां देख रहे हैं आपकी इसमें सफेद सफेद रस निकल रहा है तो यह सारे बंडे मेरे कट चुके हैं और अब मैं इसको भी पानी से दो के और फिर इसको सुखा लूँगी क्योंकि मुझे इसको फ्राइ करना है और यहां पर देखे मैंने गैस अन कर दिया है और एक कूकर रख इसको मैं फ्राइ करोंगी आप देखे मैं बंडे को फ्राइ करोंगी यह बंडे को यह काफी मतलब चिप चिपा इसमें होता है तो यह जब फ्राइ हो जाता है तो बहुत ही टेस्टी सब्जी तो आप मुझे इसको फ्राइ कर लेना है मैंने गैस का फ्लेम मेडियम ही रखा और इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है तो यह चिप चिप होता है तो इसको अच्छे से फ्राई करना होता है इधर देखिए मैंने दो प्याज लिया है उसको कट कर लिया है और यह लहसुन लिया है और तड़के के लिए आप देख रहे होंगे कि मैंने यह देखिए यह द देकिन कुकर की जो सबजी होती है बहुत ही अच्छे से बनती है और आप जरूर एक गाल त्रयूर रहें तॉ जरूर एक बार ट्राइर करिये कहाँ के लिए रफ़ा है इसका एक पेस्ट ट्यार कर लोगी तो इद ts k एक पेस्ट कर लेती हुँ पयाज कर यत talented लरह सुन ये मेरा लेसुन और प्याज भी अच्छे से पिस चुका है इसको मैने दरदरा मतलब पिसा पतला नहीं और साथ में दखी ए समय अब मसाले लिया है ये गरम मसाला है और ये खटाई है और ये लाल मिर्च है और यहां पर देखिए हल्दी है, नमक है, और तड़का के लिए जो मैंने बताया थबाई है और ये देखिए मैंने आप चाहे तो आमचूर भी ले सकते हैं, मैंने ये पैकेट वाला खटाई लिया है तो ये देखिए, फ्राई करके मैं निकाल चुकी और उसी तेल में, उसी तेल में मैं सबसे पहले मैं हींग डालूँगी तो हिंग आपको पता है कि स्वास्त के लिए काफी अच्छा होता है तो पैड़े मैं हिंग डाल दी और ये तड़के के लिए जो भी आप गरम मसाला लेना चाहे हैं वो आप डाल सकते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ये लाल मिर्च भी मैंने डाल दिया है बनाते हैं तो उसमें सरसो डालते हैं और लहसुन और प्याज का डालके पेस्ट बनाते हैं तो उससे भी बहुत अच्छी टेस्टी सब्जी बनती है लेकिन आप इस तरह भी ट्राई करेगा बहुत अच्छी बनती है तो इधर देखिए 2-3 मिनट हो चुके हैं प्याज भी अ में पानी में दाल चुकी हूँ, और इसको चलाते हुए मैं इसमें कुछ मसाली जो लिया था वह भी मैं इसमें अड़ करूँगी, तो यहाँ पर अब मैं मसाले एड़ कर रही हूँ, देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर हल्दी डालूँगी, बहुत जादा मैंने मसाला नह तो यहां पर यह जो फ्राई मेरा बंडा था वो भी मैं इसमें डाल दोंगी तो यह देखिए मैं इसमें बंडा डाल दी हूं और इसको अच्छे से मिला दी हूं तो यह बहुत ही अच्छे से यह सारे मसाले अच्छे से इसमें मिक्स हो चुके हैं और अब मैं इसमें पानी ड तब ही अच्छा लगता है तो आप जैसा पसंद करते हैं तो मुझे तो सुखा वाला ही मतलब कम पानी इसमें पसंद आता है और यहां पर देखे मैंने खटाई डाल दिया है और थोड़ा सा अनस्वात के अंसार नमक डाल दोंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लोंगी और मैं थोड़ा सा और पानी डालूँगी बहुत ही थोड़ा सा और पानी डालूँगी तो बस देखे इसको अच्छे से इसको कूकर बंद कर देना है और यहां पर मैं चमच को भी अच्छे से दो ले रही हूँ बहुत थोड़ा सा पानी डालना है और पानी क्योंकि कूकर बं कि आपको दिखाऊंगी कि कैसी दिख रही है आप सब्जी बंडे की तो बस मैंने कूकर का डकन खोल दिया है और यह देखिए कितनी अच्छी सब्जी लग रही है बहुत ही टेस्टी बहुत ही चेटपटी सब्जी बन लगती है और उपर से मैं इसमें धनिया डाल दे रही और अब मैं इसको अच्छे से धनिया का पत्ता मिक्स कर दोंगी तो यह देखिए कितनी सूखी कितनी अच्छी सब्जी बनी यह बंडे की बहुत ही लाजवाब सब्जी बनती है आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा और कबेंड करके बताईएगा कि आपको कैसी लेग यह द और इसको मैं एक बाउल में निकाल लोंगी तब देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है और कितनी अच्छी सब्जी लग रही है बहुत ही टेस्टी सब्जी यह हो इस सब्जी को मैंने बताया कि आप इसको दो मसालों के साथ बना सकते हैं यानि कच्छे मसालों के साथ भी बना सकते हैं और उसमें आप सरसो डाल सकते हैं और इसमें सीधे खड़े मसाले यानि गरम मसाले के साथ जो मैंने बनाया है उस तरह भी बना सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी होती है आप इसे पूरी पराठा चावल दाल किसी भी चीज के साथ खास खाई यह बहुत ही लज शेयर कीजिएगा फ्रेंड के साथ फैमिली के साथ सोचल मीडिया पर थैंक यू फ्रेंड्स